नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। दो चरणों में BPSC द्वारा शिक्षकों की बहाली लगभग पूरी हो चुकी है और अब बहाली के बाद शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak जो हैं, अब वो फर्जी तरीके से जो टीचर्स बहाल हुए हैं उनके पीछे हाथ धोकर पड़ गए हैं। और अगर किन्हीं लोगों ने फर्जी तरीके से BPSC से परीक्षा दी है और उनकी बहाली भी हो गई है, तब उन पर KK Pathak की गाज गिरने वाली है। क्या है पूरी खबर, आइए आपको बताएंगे इस वीडियो में। Bihar में BPSC के माध्यम से दो चरणों में शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया लगभग पूरी हो चुकी है। अब शिक्षा विभाग ने फर्जी शिक्षकों को पकड़ने के उद्देश्य से 15 जनवरी से एक विशेष अभियान चलाने का निर्णय लिया है। इसके तहत 15 जनवरी से शिक्षा विभाग की ओर से BPSC से चयनित अभ्यर्थियों का थंब इंप्रेशन मिलान और आधार कार्ड हिस्ट्री चेक किया जाएगा। इसे लेकर शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव की ओर से विभागीय पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिया गया है। बता दें कि Bihar में पहले चरण में 1,20,000 से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति हुई, लेकिन BPSC की ओर से चयनित फर्जी टीचरों की पहचान के बाद पूरे शिक्षा विभाग में हड़कंप मच गया था। इसे देखते हुए शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव KK Pathak की ओर से राज्य के सभी जिला पदाधिकारी को पत्र लिखा गया है। इस पत्र में KK Pathak ने बताया कि 2 नवंबर 2023 को लगभग 1,20,000 टीचरों को तदर्थ नियुक्ति पत्र वितरण किया गया, जिसके बाद इन शिक्षकों का स्कूलों में पदस्थापन किया गया और अभी 1 लाख से अधिक शिक्षक स्कूलों में योगदान देकर अध्यापन का कार्य भी कर रहे हैं। लेकिन इस दौरान ऐसी शिकायतें प्राप्त हुई है जिससे पता चला है कि कुछ लोगों ने फर्जी नियुक्ति पत्र बनवाने और फर्जी नाम से स्कूल में योगदान दिया है और ऐसी कोशिश भी की है। हाल ही में वे हाजीपुर और सहरसा जिले में ऐसे प्रकरण सामने आए हैं। इस मामले में संबंधित व्यक्तियों के विरुद्ध प्राथमिकी दायर की जा चुकी है। इसमें कुछ की गिरफ्तारी भी हो गई है। उन्होंने कहा कि ये इस कारण हुआ क्योंकि BPSC ने उस समय विभाग को उन अभ्यर्थियों का थंब इंप्रेशन नहीं सौंपा था, जिसके कारण जांच नहीं हो पाई कि जिस व्यक्ति ने स्कूल में योगदान किया है ये वही व्यक्ति है जिसने BPSC की परीक्षा दी थी। जिला स्तर पर ये लोग इसलिए पकड़ में नहीं आए क्योंकि संभवतः काउंसलिंग में भी वही व्यक्ति आया जिसने BPSC की परीक्षा दी थी। KK Pathak ने बताया कि 18 दिसंबर के बाद प्रत्येक जिले में अचानक 4000 अध्यापकों को फिर से जांच के लिए बुलाया गया। जब उनकी पहचान की गई तो एक टीचर हाजीपुर का और सहरसा के 2 टीचर पकड़े गए, जबकि 3 अन्य शिक्षक भाग खड़े हुए। इसे देखते हुए विभाग ने पुनः BPSC को कहा कि दूसरे चरण की वर्तमान में चल रही काउंसलिंग के लिए थंब इंप्रेशन अनिवार्य रूप से दिया जाए। साथ ही टीआरई 1 के अभ्यर्थियों का भी थंब इंप्रेशन उपलब्ध करा दिया जाए।
जिस पर BPSC ने दोनों परीक्षाओं के लिए थंब इंप्रेशन उपलब्ध कराने पर सहमति दे दी है। वहीं शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव ने आधार के क्यूआर स्कैनर ऐप पर जाकर अध्यापक के आधार कार्ड पर दिए गए क्यूआर कोड को भी स्कैन करने का निर्देश दिया है, ताकि पता चले कि कोई संदेहास्पद बात तो नहीं है। इसके अलावा सीसीटीवी की निगरानी, अध्यापक और प्रधानाध्यापक जब उपरोक्त प्रक्रिया से गुजर रहे हों तो उस कैमरे में सीसीटीवी की व्यवस्था होनी चाहिए। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान जिला स्तर से एक दंडाधिकारी की तैनाती भी होगी। शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव KK Pathak BPSC से चयनित शिक्षकों पर कड़ी निगरानी रख रहे हैं और उन शिक्षकों की तलाश कर रहे हैं जिन शिक्षकों की नियुक्ति जो है फर्जीवाड़े तरीके से हुई है। आपकी इस वीडियो पे क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.